दूर था प्रभु मैं पास हूँ अभी मैं दूर था प्रभु मैं आज हूँ अभी मैं इस राख कि दूर था प्रभु मैं आज की हमारा विश्वई है यूश्वर का बच्चन हम विश्वासियों की जीवन में कितना महत्वर रखता है एक बार आईसा हुआ ये कमनुश्यों मेरे पास आया और आखकर अपने सभी समस्यों को मेरे साथ बाटा शेयर किया और उनके सबसे बड़ी समस्यों यही थी कि फादर मैं विश्वास में बहुत एक हमजोर हो गया हूँ प्रभु में विश्वास करने में असमर्त हो बरोसा रख नहीं सकता अपने आपको इश्वर के हवाले समर्पित नहीं कर पाता हो और मैं गर में प्रातना भी नहीं कर पाता हूँ इसलिए मैं बहुत डेस्परेट दुकी हूँ और इसलिए उन्होंने पूछा फादर मुझे क्या करना चाहिए ताकि मेरा विश्वास और मजबूत हो जाए फिर मैं ने उनसे कहा विश्वास जो हमें बाप्तिस्मा के द्वारा मिलता है वो अपने आपको नहीं पनपता है जैसे चोटे से बच्चे को जनम देने के बाद उसको बड़े होने के लिए अवश्य के सभी चीजों को देने पड़ती है उसे प्रकार है बाप्तिस्मा के द्वारा जो हमें विश्वास से मिला है और वो उस विश्वास को पनपने के लिए बढ़ने के लिए उसके आवश्य कातपनी जरूर है देना है यदि हम यूही ऐसे चोड़ देंगे फिर हमारा विश्वास कमजूर हो जाएगी तबी तो हम इश्वास पर बरोसा नहीं रखवाते हैं प्रात्न नहीं कर सकते हैं चर्च नहीं आ सकते हैं क्योंकि हमने अपने विश्वास को बढ़ने के लिए कुछ एकारियर नहीं किया है और यदि हमें इश्वार के वच्चनों को बारंबार पढ़ेंगे लगतार इश्वार के वच्चनों को सुनेंगे और इश्वार के वच्चनों पर मनन चिंतन करेंगे तबी तो इश्वार का वच्चन हमारे दिल में गहरा जड़ पकड़कर हमारे विश्वासिक जीवन को मजबूत करता है और हमें प्रभु में विश्वास करने के लिए प्रात्ना करने के लिए हमें उस्वकता इच्चा प्रदान करते है इसलिए रूमियों के पत्र अधियाई 10 बचन 17 में संद पहलोस हमें बदाते है कि हमें विश्वास में बढ़ने के लिए क्या करने चाहिए आप मेरे बाद बोलिए सुनने से विश्वास उत्पन होता है और जो सुना जाता है वहां मसिया का वचन है तो वचन के माद्गम से ही हमारा विश्वास दिड़ होता है मजबूत होता है और बहा हमें बहुत दूर तक विश्वासी जीवन में आगे ले चलता है बच्चन सुनने से, बच्चन पढ़ने से बच्चन के द्वारा हमें हम विश्वास में उन्मत करते हैं हमारे जीवन को विश्वासी जीवन को मजबूत करता है और हमें विश्वास में बनाए रखता है और जीवन की हर मुसिबतों को सामना करने के लिए हमें हिम्मत और शक्ति मिलती है वच्चन की माध्यम से और इसलिए मिस्वा की सुरुवात से लेकर मैं आपसी खहते है रहा हूँ मनिश्य सिर्फ रोटी से ही नहीं जीता है जैसे शारिरी की जीवन के लिए बोजन की ज़रुवत है वैसे हम अपने आत्मी की जीवन में विश्वासी जीवन में उन्नती करने के लिए आगे बढने के लिए हमें वच्चन की ज़रुत है यिश्वर का वच्चन हमारे आत्मी के बोजन है इसलिए जितना मैं बोजन के लिए तरस्ता हूँ जितने हम बोजन करने के लिए उच्चन को हूँ क्या उसे प्रकार यिश्वर के वच्चनों को पढ़ने के लिए यिश्वर के वच्चनों को सुनने के लिए क्या मैं तयार हूँ और सबसे बड़ी बात है कि जब आपको यिश्वर के वच्चन सुनाया जाता है क्या मैं उसे उच्चुपता से सुनने के लिए तयार है या मैं लाप परवाई करता हूँ हमें यिश्वर के वच्छलों पर पढ़ने के लिए उन्मेती करने के लिए हमें उसुता दिखाना है सन्पोलोस आगे चलकर हमें बताते हैं मुझे सुसमाचार से लज़ा नहीं बोलिए यहां यिश्वर का सामर्तिय है जो प्रतिय के विश्वासी के लिए पहले यहुदी फिर युनानी के लिए मुझे का सुर्ट है तो तीन बाते सन्पोलोस हमें बताते हैं सबसे पहले कहते हैं सुसमाचार से मुझे लज़ा नहीं है शर्म नहीं है I am not ashamed of the gospel क्योंकि वह कहते हैं यहां यिश्वार के सामर्तिय है जब हम यिश्वार के वच्चनों को पढ़ते हैं यहां यिश्वार के सामर्तिय हमारे जीवन में आ जाती है हम बन्गान हो जाते हैं शक्तिसाली बनते हैं सामर्तिय बनते हैं हर प्रकार के शैतानी दुरवनों को दूर पर्लोवनों को जीतने के लिया में, इश्वर इस सामर्ति मिलता है, इसलिए संद्वोलस केए थे है, मुझे सु समाचार से लजजा नहीं, क्योंकि इसिवर की सामर्तिय है। हम मनशे कितने कमजोर हो जाते हैं, जब हम मनिश्य में यिश्वर के सामर्थी आ जाता है फिर हम बलवान हो जाते हैं जीवन के हर मुसिवत्तों के सामना करने के लिए हमें सामर्थ के मिलता है शक्ति मिलता है और इसलिए शंठोलुस हमें आज बताते हैं कि किस परकार हमें बिना शर्ण के बिना लज़ा करते हुए यश्वर को अपने जीवन में कैसे गिंखरन करना चाहिए और इसलिए जब कवी हाथ अपने जीवन में दुक्य हो जाते हैं निराश हो जाते हैं समझ लीजिये आप में यश्व़र की सामर्थिक कमी है अबाब है और इसलिए इसके लिए दुसरा को एक डाक्तर दवाई टौनी की नहीं दे सकता आपकी जीवन को मजबות बनाने के लिए हर जीवन की हर स्थिप्टिक को सामना करने के लिए आप में यिश्वर की सामर्ति की जरूत है और वहाँ सामर्ति हैं को आपको और मुझको मिलती है जब हम बाइबल खोलकर पढ़ते हैं इसलिए शामाये नहीं जब कभी हम बोजन के लिए बैटते हैं उत्रा ही खुशी से हमें यिश्वर के वच्छनों को खोलकर पढ़ना है क्योंकि यिश्वर के सामर्ति है और हम सबों को बलवान बनाता है और प्रत्य के विश्वासी के लिए पहले यहुदी और युनानी यहुदी जो विश्वासी थे युनानी अब विश्वासी थे उस समय के लोगों के लिए इसी प्रकार हाज की समय में यहुदी और युनानी वे लोग है जो प्रभू में विश्वास नहीं करते हैं तो सारी मानव जाती के लिए यिश्वर का वच्चन सामर्तिय है, शक्ति सालिह हर इंसान जब विश्वास के साथ पढ़ता है और इंसान जब इश्वर के वच्चनों को इश्वर के वच्चन के रूप में सुनता है वह प्रव की शक्ति सामयते को अनुबो करता है आप भी अपने जीवन में जरू अनुबो किये होंगे और कितनी लोग जब रेट्री ट्वारे में जाते हैं वह लगतार तीन देन चार दिन इश्वर के वच्चन सुनते रहते हैं और इस प्रकार बे परिवर्तित होते हैं एक नया इंसान बनते हैं और प्रव की सामयते से बरकर अपने जीवन के उत्सहा के साथ जीने के लिए उन्हें प्रेरना मिलती है जीहां प्यारे बाते तो बेनो यहां इश्वर के सामर्तिया यह सत्य को हमें कभी बूलना नहीं इश्वर के वच्चन सामर्तियवान है और इश्वर के शक्ति है जो हमें प्राप्त होती है और तीसरा कहिता है सबों के लिए यहाँ मुक्ति का सादन है जिहाँ जब यिश्व के वच्चन को हम अपने जीवन अपनाते है वहाँ हमें हर गुराई से मुक्ति दिलाती है पाप से मुक्ति दिलाती है एक नया जीवन जीने के लिए हमें शक्तिया और सामर्ते देते है हर प्रकार की दास्ता से मुट्ट होकर हमें स्वत्तिता में जीने के लिए यिश्व का वच्चन हमें सामर्ते देता है इसलिए प्यारे भायत तबहें नो हमें कमजोर होने के जरूरत नहीं मिलाश और दुकी वहने के जरूत नहीं यिश्वनान सबूम के लिए विश्वासियों के लिए अवजार दिया है यिश्व का वच्चन सामर्ति वाने यिश्व के सामर्ति है मुक्ति का सोत है और इसलिए हमें बड़ी कुशी से इसे सुईकार करना चाहिए और संटोलस क्यों कहते है मुझे लगजा नहीं है सुसमाचार से लगजा इसलिए है क्योंकि लगजा इसलिए उनको नहीं है सुसमाचार के कारण संटोलस को अत्यचार किया गया अपमानित किया गया है नंगा करके उसे गसीट के ले जाया गया क्यों सु سमाचार प्रचार करने के लिए फिरी पिसान पौलूस कहते है ईस सु समाचार के प्रचार करने में मैं कोई लज़ा नहीं क Faculty मैंने अपने जीवन में इस्वर के सामर्ठी के अनगोग किया है इसनीर लज़ा नहीं करता है मेरे उपर तुम कितना भी अत्याचार क्यों ना कर रहे मुझे लग्जा नहीं मैं जीवन के अंतिपेक मेरे सांस के अंतिपेक सुसमाचार के परेचार करते रहूंगा इसलिए वो खायत उन्हें में अनुवों किया है ईश्वर के सामर्ति और शक्ति को और इसी प्रकार जब हम अपने जीवन में ईश्वर के वच्चन के सामर्ति को अनुवों करते हैं फिर हम किसी से लज्जा नहीं करेंगे सामर्ति के साथ हम ईश्वर के वच्चनों के गोशना करते रहेंगे और इसलिए हमें सुसमाचार से लज्जा नहीं करनी चाहिए और सुसमचार एक बहुत बड़ी किताब है जरूर और बहुत से लेककों ने इसे लिखा है और अलग-अलग समय पर लिखा गया है और इसलिए अलग-अलग लोगों ने लिखा अलग-अलग समय पर लिखा मगर हर ये के विक्ति जिन्होंने सुसमचार या बाइबल लिखा है ये सभी जन पवित्रा आत्मा से प्रेरिते पवित्रा आत्मा के सामर्ति से ही उन्होंने इस बाइबल को लिखा है और इसलिए याग बाइबल सिर्फ ऐसे कुछी पुरानी 200,000 साल पुरानी किताब नहीं इश्वर के बारे में कुछ आइडियास नहीं मर हम सबों के लिए सू समचार इश्वर के सामर्ति है मुक्ति के सादल है और इसलिए हमें इसे पढ़ना चाहिए कुछी से पढ़ना चाहिए और यदि हम देखते हैं कि हम विश्वासी कैतलिक की लोगों के बाइबल में और प्रोटेस्टन लोगों के बाइबल में बहुत फरक है पुराने विवस्तान में Catholic लोगों के Bible में 46 किताब है और नया मेवस्तान में 27 किताब है total मिलकर 73 किताब है मगर protection लोगों के किताब है only 66, 67 किताब है और इसलिए उनके Bible और हमारे Bible में बहुत फरक है, बहुत से किताबे missing है और इसलिए हमें उश्यार रहना है कि हम कुन सा Bible पढ़ रहे है और किन किताबों को हम पढ़कर प्रगु के बारे में ज्यान प्राप्त करते है उनका किताब में 66 Bible में 66 किताब है और हमारे Catholic Bible में 73 किताब है और इसलिए हम Catholic होकर, विश्वासी होकर Catholic Bible मैंने बहुत से गरों में देखता हूँ पुराने पुराने Protestant Bible रखे है और उसका अनवाद भी कमी है और छे किताब, साथ किताब कमी है और इसलिए आईसी Bible को हमें इस्तेमाल नहीं करने चाहिए और Bible जो ईश्वा का बच्चन है ना के बच्चन है स्वायम ईश्वार है क्योंगे जैसे योहन अपने सुसमचार में बताते है आदी में शब्द ता, शब्द ईश्वार के साथ ता और शब्द स्वायम ईश्वार ता और इसलिए जब कभी हम में Bible पढ़ते है स्वायम ईश्वार हमसे बाते करता है पवित्र आत्म हमसे बाते करता है और हम जवाब देते हैं जो बाइबल पढ़कर मनें चिंतन करते हैं और इसलिए हर बाइबल का वच्चन पवित्र आत्मा से प्रेरित है और जब कभी हम बाइबल पढ़ते हैं समझ लीजिए यिश्वर आप से मुझे से बाते करता है इसलिए दूसरा पेत्रोस अद्याए एक बेस में बच्चे नामें बदाता है दूसरा पेत्रोस एक बेस में मेरे बद बोलिए आप लोग सबसे पहले यहाँ अच्छी तरह समझ ले कि दर्मगरंती की कोई भी बविश्यवानी बिक्तिगत्र व्याका का विशाई नहीं होती क्योंकि मनुशी की इच्चा से कभी बविश्यवानी उपन नहीं हुई है बलकि पवित्रा आत्मा से प्रेरित होकर मनुशीय इच्चा की ओर से बोले है इसलिए जो कुछ बाइबल के वच्चन में लिका है हर एक वच्चन पवित्रा आत्मा से प्रेरित होकर उन्होंने लिका है और इसलिए जब कभी हम बाइबल का अनुवाद करते हैं हम पवित्रा आत्मा के माध्यम से शक्ती से प्रेरिना से हमें उससे समझने के लिए कोशिस करना चाहिए और इसलिए हिसमें हम गलत ना करने के लिए माता कलिस्या में मदद करती है माता कलिस्या जब हम बाइबलों को समझाती है उसकी प्रेरिना हम सबों के लिए लाबदाइक होती है और इसलिए कोई भी बाइशिवानी किसी भी मनिश्य के मुख से यू ही नहीं निकलता मगर हर ये के बविश्यवानी जो लिखी है मनिश्य के द्वारा नहीं मगर पवित्रा अत्मा के द्वारा बाइबल में लिखी हुई है इसी बात को संद पाउलोस ना पेत्रोस हमें बदाते हैं कि हर बविष्यवानी यिश्वर की सामर्ते से पवित्रात्म द्वारा मनिश्यों द्वारा लिखी गई है और यहां बाइबल के बच्चन सामर्ते वान हैं शक्तिशाली है जैसे कि हम उत्पति ग्रेंट अध्या ये की चौदा में देखते हैं यिश्वर कहता है उत्पति ग्रेंट में लेट देर बी लाइट सबसे पहले यिश्वर ने जोती की बनाया और शब्द मात्रे से अंदकार कितना भी मोटा तगड़ा क्यों न हो वो अलग हो जाती है जोती आने लगती है यिश्वर के मुख से निकलने वाले अर्ये की शब्द जीवन देता है अंदकार को दूर कर जोती को लाता है और नया विवस्तान में हम देखते हैं मती आठ चबीस में ये शु कहते हैं जब प्रेरित लोगे समुद्र में यात्रा करेते हैं तूफ़न आ जाती है और ये शु उटकर ये ही कहते हैं शान्त हो जाओ से प्रगो के मुझ से निकले वाला एक शब्द मात्र से तूफ़नी समुद्र शान्त हो जाती है शान्ती चाह जाती है ये शु उटो अपने बिस्तर लेकर चले जाओ 38 साल से पैरलेज्ट डिमें यूई ही उटकर चले जाता है या ये शु उटकर चले जाता है ये ये शु वर की वच्चन की सामरती है तो इस परकार हम देखते हैं यहान 11-43 में ये शु कहते हैं तीन-7 दिन के बादे लाजरस कबर में सड़ रहा है प्रभो के मुझ से एकी इस शब्द निकला लाजरस बाहर आजाओ हर एक के शक्त सामर्थ के वान है हम सबों को भी सामर्थ के से बर देता है बलवान बनाता है और जीवन की हर मुसिबतों को सामना करने के लिए हमें हिम्मत देता है इसलिए प्यारे माहित तब इनो जब आप दुकी है जब आप निराश है और जीवन जीने के लिए आप में उच्छता नहीं है दर्मगरंद को लिए पर हम क्या करते हैं दर्मगरंदा कोलते हैं मुझे अच्छा नहीं लग रहा है बोर लग रहा है अच्छना मैं दोस्तों से मिलने जाता हूं या पिच्चर देखने जाता हूं या टीवी के सामने बैटता हो क्या इन सभी दुनियाई चीज़े हमें जीने के लिए उमंग दे सकती है जीने के लिए इच्चा दे सकती है नहीं और भी हमें गल बुराई में डाल सकता है और इसलिए आज सन्पॉलस हमें बढ़ाते है इच्चा का वच्चन में लज़ा मत कीज़े यह इच्चा के सामर्तिय है और जब कभी हम इच्चा का वच्चन पढ़ते हैं इच्चा के सामर्तिय से हम बढ़ जाते हैं फिर हमें जीने के लिए हमें मदद मिलती है इसी बात को यर्मिया नभी अपने कितामें बदाते हैं वो अध्याई 23 वचन 19 में मेरे बाद बुलिए मेरी वानी अगनी जैसी है वहाँ उस अतोड़ा की तरह है जो चटान को तुक्रे तुक्रे कर देती है तो इर्मिया नभी वचन के बारे दो बाते बदाता है मेरे वानी अगनी जैसी है और मेरे वानी हतोड़ा जैसा है अगनी क्या करते है आग क्या करते है सब बातें को जला देती है बस्म कर देती है और इस प्रकारे यिश्वर के वानी में उतनी शक्ति सामर्ति है हम में जो बुराईया है जो पाप है जो बंदन है हर प्रकार की बुराई को जला कर यह कि नायाद जीवन देने के लिए सामर्तिवान है इश्वर के बच्चने का इसी आग है अग्ली है दूसरी बात बदाते हैं इश्वर के बाणी हतोड़ा जैसा है हतोड़ा क्या करते है चतान को भी तुकड़ा तुकड़ा कर देती है उसी प्रकार हमारा दिल इश्वर के प्रतिक कितना भी कटोड़ क्यों ना हो हमारा दिल में कितना भी नवरत मनमुटाव क्यों ना हो हतोड़ा जैसा इश्वर के वच्चन को जब हम हमारे दिल में जीवन में गिरहन करते हैं हमें नम्र बना देती है और यिश्व के सामने जीने के लिए लाइक बना देती है या जी हाँ यिश्व का वच्चन हतोडा है हम कितना भी कतोर कुना हमें नराम बना सकती है एक चोटे सा बच्चे को लेकर फिताजी गुमाने लेके जाता है जहां लोगे कलाकर लोगे पत्रों को चाट-चाट कर मूर्तिया मनाते हैं और जब फिताजी ने बेटे को ले गया काम तभी सुरुवात हुई थे कोई रूप नहीं दिकराता फिर दूसरा आपके जब बेटे को वहां ले गया फिर वो बेटा ने उस पत्र में अथोड़ा चला चला कर उन्होंने एक सुन्दर स्वर्वदूत का रूप निकाल दिया बाब बेटे अच्छे शक्रे शक्रे जाते हैं जो पत्र बिना रूप रंके थे इतनी पत्र का अंदर सुन्दर स्वर्वदूत का रूप कैसे निकला क्योंगी यसलिए निकला के यह उन्होंने अतौड़ा चलाया है तो इसी प्रगार हम कितना भी शैतानी क्यूं नहों हमारा रूप रंग कितना भी देखने लाइक नहों जब हमारे उपर हम बाराम बार अत्वरी चलाने से स्वरोगत रूप जैसे निकलता है वैसे बाराम बार हम इश्वर के बच्चनों को गिरहन करने से हम कितना भी बेकार दुनिया के लिए क्यों न हो हम प्रभु के लिए एक सुंदर स्रिष्टी बन सकते है स्वरोगत जैसे एक पवित्र इंसान बन सकते है हम हर पाप की बंदन से छुटकार अपा सकते है इसलिए हम में से कोई भी वेक्ति निराश होने की ज़रुत नहीं मैं कितना बेकार हूँ कोई काम का नहीं बेलकुर नहीं इश्वर की वच्चन जो हतोड़ा जैसा है उसे बारंबार इस्तमाल कीजिए फिर आप में ही जैसे पत्र से सुर्गदूत का रुप निकला वैसा आप में भी इश्वर का प्रित्रुप निकलेगे सबों के लिए जो प्यारे होते हैं इस प्रकार इश्वर का वच्चन अतोड़ा है और इश्वर का वच्चन अग्नी है जो हमें शुद्द बना सकता है नवीन बना सकता है और इसलिए हमारे एक विक्ट्यों के जीवन में बाइबल के प्रिति क्या आटिट्योड विचार दारा क्या होना चाहिए सबसे पहले हमारे एक विक्तियों के जीवन में बाइबल के बारे में It is a good news सू संदेश है, सू समचार है क्योंकि लूकस 2.10 में स्वर्वदोते गडेलियों से कहते हैं क्या कहते हैं आज तुम्हार लिए दावद के नहर में मुक्तिदाता प्रव मस्या का संद जनम हुआ है और इसलिए यहाँ आनंद का विशय है I am giving you a good news और इसलिए बाइबल सुरुआ से लेकर हंत तक यह good news है आनंद का विशय है यदि आनंद का विशय है तो हम उसे खुशी से कोलना चाहिए यदि आनंद का विशय है हम उसे खुशी से पढ़ना चाहिए यदि यहाँ आनंद का विशय है सुरुदत केता है आज मैं सुमसबों के लिए आनंद का विशय सुनाता हूँ इसलिए सुसमाचार आनंद का विशय है और इसलिए जब आनंद की विशे की गोशना होती है सुसमाचार आपको सुनाय जाता है उतना ही आनंद से हमें सुनना है और सुसमाचार आनंद लाती है हमारे जीवन में और इसलिए जब हम दुकी, निराश है, रोते हैं, आसुबाते हैं हमेरे चीवन में आनन्द के जरूरत है और वहाँ आनन्द हमें मिलता है जब हम ईश्वर के वच्छनों को पढ़ते हैं इसलिए संट अगेस्टेन बाइबल के बारे में क्या कहते हैं संट अगेस्टेन कहते हैं बाइबल is a love letter from God ईश्वर से हम सबों के लिए विश्वासियों के लिए प्यार के चित्ती है जब लड़का लड़ी की एक दुसरों को प्यार करते हैं जब एक दुसरों से love letter आता है एक बार नहीं, दस बार नहीं पंद्रा बार, बीस बार पढ़ते रहते हैं इन्होंने क्या लिगा, एक निक अप्तो जी येस, love letter में बहुत शक्ती है जब लड़का लड़ी की एक दुसरों को प्यार करते हैं दस बार ने, पंद्रा बार ने, प्वार बार पढ़ते रहेंगे इसी प्रकार है, लिश्वासियों से हम सबों के लिए love letter है Bible, मर आप और में कितनी बार इसे पढ़ते हैं कितने आनन्द लेते हैं Bible पढ़ने में यदि आनन्द नहीं है आज इसे आनन्द के साथ पढ़ने के लिए कोशिस कीजिए क्योंकि सुसमचार, Bible का हर एक वचन आनन्द का विशय है वह अतोड़ा है और अगनी है जो बस्म कर देती हर बुराई को और हम मर्ये के विक्तियों में नया रूप लाता है दूसरी विचारदारा क्या होना चाहिए यदि आनन्द का विशय है इसे हम खुशी से स्विकार करना चाहिए दूसरा हमारा attitude Bible के रोना चाहिए जो हम पढ़ते हैं पहला सेमविल वचन अध्याई तीन डस में पहला सेमविल तीन डस में यही वचन है जो यहां लिका है जौन क्या लिका हुदर बोल प्रबो तेरा दास सुन रहा है तो हमरी ये के विक्तियों के जीवन में Bible के प्रिटे यही विचारदारा होना चाहिए बोल प्रबो जब करें Bible कोलते हैं यही बोलना चाहिए प्रबो मैं आपका दास सुनने के लिए तयार है आप बोलिए ऐसा नमरता की बावना के साथ हमें Bible कोलना चाहिए सबसे पर यहां आनंद का विशा है और दूसरा दास का रूप लेकर बोल प्रबो तेरा दास सुन रहा है और इसलिए जबते भी हां से Bible की वच्चन की गोशना होती है हमर यह के विक्तियों के दिल में मन में यही विचार दावना चाहिए प्रबो हम से बोल रहा है और प्रबो मैं आपकी दास को सुनने के लिए खिरुपा दीजे मेरा कान खोल दीजे प्रबो जिसे मैं उच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च हम अरेक वक्ति जब वच्चन की गोशना होती है या प्रवच्चन दिया जाता है उतना ही उत्सुकता से हमें सुनना है और जब हमारे दिल में ये श्वत देखता है ये मेरा बेटा बेटी कितनी उत्सुकता से आनंद के साथ में वच्छन सुनता है या सुनती है ये शुप्रवाशाली वच्छन अमारे जीवन में परिवर्तन लाती है हम सबों को नया बना देती है और इसलिए येरिमिया 4810 में वच्छन कहिता है येरिमिया 4810 मेरे बहुद बोलिए वहाँ वेक्ति अभी सब्त है जो प्रबु के कारियों में सितिलता दिखाता है आदेगर बोलेंगे वहाँ वक्ती अभिशत है जो प्रभु के कारियों में शितिल्ता दिकाता है शितिल्ता क्या होती है यिश्वर के कारियों में ठंदेपन दिकाना यिश्वर के वच्चन की गोश्णा वतन समय चाय पीनी के लिए जाना महत्वा नहीं देना सम्मान नहीं देना और आईसी लिए वच्चन क्या गेता है जो यिश्वर के कारियों में शितिल्ता दिकाता है ठंदापन दिकाता है रुच्ची नहीं दिकाता है वच्चन सुनने में जो आनंद नहीं लेता है उसके लिए क्या है वहावेक्टि अभिश्ट वेने अभिशाप, इश्वर के अभिशाप आपा क्यों पर आएगी You are a cursed Man जब आप प्रवो के वचनों को उस्वुक्ता से नहीं सुनते हैं आप अभिश्वत हैं इसलिए जब आप गिरिज़ागर आते हैं यही मकसद लेकर आना चाहिए हमें यिश्वर के आशिस लेकर जाना है और इसलिए यिश्वर के आशिस के बदले में यही अभिशाथ मिल रहा है ने हम यिश्वर सम्मेंडी बातों में जो कुछ इस गिरजे गर में होता है हमें रुची से दाग लेना चाहिए और बहुत से बार मैं देखता है जब प्रवचन होती है मिस्टर बलीदान होती है जब पवित्र परंबसाद रुती प्रभू के शरे मगलता है लोग बोबैल लोके बाहर जाते हैं इसका मतलब क्या है इसका मतलब यही है कि ये शो वे दिपर क्यों ना आ जाये इसका वचन की भी गोशना क्यों ना वो जाये मेरा मोबैल मेरा साथी जो भी बोलेगा वाँ मातल रखता है प्रवो कम सेकेंड प्लेज यदि आप इस प्रकार मोबैल के बाहर जाते हैं मिस्टर बलीदान में ना केवल आप दूसरों के लिए पाप का कारण बनते हैं महर आप अभी शाप लेकर जाते हैं इसलिए सावदान रहे प्यारे बाहित है तब इनो यदि आपको मिस्टर बलीदान से उटकर बाहर जाना है आपको आना है नहीं जैसे कलपर सुफाग ने बताये जब हम दूसरों के लिए पाप का कारण बनते हैं हमारे गले में चक्की के पत्र बांके सामुद्रों में फेक ना इसलिए लोगों को जीने के लिए अधिकार नहीं है यदि आप मंदिर आते हैं हम अरियक के विक्टियों को पूर नरुप से जो कुछी प्रात्न ही होती है वचन होती है गाना होती है दिल से मन से भाग ले ना है जब बार-बार उटकर बाहर जाते हैं ये शुकर अपमान है आप येशु संबन दी बातों में शित्तिलता दिकाते हैं तन्डे पन दिकाते हैं आईसी लोगों के लिए अभिशा आपकी तैयार है जी हम प्यार इबाइते तबेनो वहाँ वक्ती अभिशत है जो प्रभु के कारियों में शितिलता दिकाता है इसलिए हम गिर्जा आते हैं दिल और मन से बाग लेना चाहिए इसी बात को हम उबदेश गरंत में पढ़ते हैं इसको मैंने पहले भी आपको बताया है अब अचिन मेरा बाद बुलिए यदि तुम हिश्वर के मंदिर जाते हो तो सावदान रहो और पास आकर ध्यान से सुनो यदि तुम हिश्वर के मंदिर जाते हो सावदान रहो और पास आकर ध्यान से सुनना है कान खोल कर ध्यान से सुनना है कि यश्वर आज मुझे क्या संदेश दे रहा है और जब इस इस लिए प्यारे बाइति तुमेनो मेरा आप सबों से अनिरोद है यदि आपको जरुरी काम होगा जरूर होगा जरूरी काम होगा आपके बुलाने वाले हैं आप घर में बैठके पूरा काम पूरा कीजिए और शाम के मिस्टा में हैं या सबेरे के मिस्टा में आएए मगर ये दी मिस्टा में आ गए हैं और इसके बीच में उठकर जाना आप शितिलता दिखाते हैं और दूसरों के लिए भी पाप का कारण बनते हैं इसलिए सावदान रहिए इश्व का वच्चन में बताता है हमें शितिलता नहीं दिखाना है उच्छुकता से आनंद के साथ इश्व का वच्चन हम सब लों को सुनना है इसलिए एरिमिया नभी अध्याई 26 वच्चन 13 में हम पढ़ते हैं एरिमिया नभी कहता है अपना आच्चन सुदारो अपने प्रभु इश्व की बात सुनो जिससे उसने जो विपत्ती बेजने की दमकी दी है वह उसका विच्चार चोड़ दे तो इश्व के विच्चार को हम बगल सकते हैं जब हम इश्व का वानी को सुनते हैं और अपने आच्चरन को सुदारते हैं हमारे आच्चरन इश्व के बारे में सुदारने के जरूत है और इश्व के वच्चनों को सुने कर को बाद चोड़ सकता है इसलिए याकुब अपने पत्र में कहते हैं अध्या ये के बाविश में अब मेरे बाद बोलिए आप लोग अपने को दोका नहीं दे वचन के सोता ही नहीं बल्कि उसकी पालन करता भी बने इसलिए हम गिरिजा गर में आकर या गर में वचन परकर यूही बंद करने से परियाप्त नहीं हर समय जब हम भाईबल कोड़ते हैं वचन सुनते हैं ये श्वार मेरे लिए आज ही क्या संदेश दे रहा है मेरे जीवन में क्या परिवर्तन लाने के ज़रूरत है ये श्वार आज मुझे से क्या चाहते हैं इन सभी प्रश्णों को पूछना येक अध्या पढ़ लिया येक पढ़ लिया तो इस वचनों से येश्व मुझे क्या संदीश देना चाहते हैं मेरे जीवन में किन-किन बातों की कमी है मेरे जीवन में कहा सुधार लाने के जरूत है इस प्रक प्रयास करना चाहिए और हमारे लिए सारे मानव जाते के लिए ग्रेटेस्ट एक्जामपल सबसे बड़ी उदारन है जिन्होंने यिश्वर के वच्चन सुना और उसके अनुसार चली है वह है माता मर्याम जिन्होंने यिश्वर के वच्चनों को समझा नहीं इसलिए वचन कहिता है वहाँ उन सभी शब्दों को अपने दिल में संजोरे रखा और मनन चिंतन करते रहा और उसकी अनुसार चलने के लिए प्रयास की और इसलिए कभी कभी हमें इश्व के वचन समझ में नहीं आता है मगर उसे दिल में रखिये माता मर्य के समान और उसकी अनुसार हम जवाब देने के लिए समय पर सवाब देने के लिए दिल में जमा करते हैं मनन चिंतन करते हुए प्रती दिन चीने के लिए हमें प्रयास करना चाहिए और माता मर्य में ही कहते है इश्रो के वच्चनों को सुनने के बाद मैं प्रभू की दासी हूँ इसलिए परकार हमारी एक विक्ति ख्राएना चाहिए इश्रो के वच्चन के बाद प्रभू आपके वच्चन मेरे दिल में उतरे मैं आपका प्रभू आपकी दास और दासे हो आपका कतन मुझे में पूरा हो जाए और इसलिए आज की सुसामचार मैं हमने पढ़ा जॉन आज की सुसामचार कुन सा है सुना गया नहीं सुना मती साथ जो ये मेरी बाते सुनता है और उन पर चलता है वहाँ वो समझदार मनिश्य के सदरे से है जिसने अपने गर चत्तान पर बनाया और यही जब हम वच्चन के अनुसार चलने के लिए कोशिस करते हैं हम बुद्धिमान बनते हैं और यह से वच्चन कहता है चत्तान पर गरहने से आंध्या चली तूफान आये बाड़े आये फिर भी वह गर नहीं तरहा मजबुत रहे उसे प्रकार जब हम वच्चन के अनुसार अपने जीवन जीते हैं चलने के लिए प्रियास करते हैं हमारे जीवन में कितना भी तूफान पानी क्यों ना आ जाये हम गबराएंगे नहीं क्यों कि हमारे नीवे ईश्वर के वच्चन पर डाली गई है और जब हम वच्चनों को सुनकर उसके अनुसार नहीं चलते हैं वच्चन के इताहिवे मूर के है जिनोंने अपने गर बालू पर बनाया रेती पर गर बनाने से ठीकेंगे क्या जान जब बाहर आएंगे पूरे पानी की बाहर कर लेके जाएगी तो इसलिए यदि हमारे जीवन ईश्वर के वच्चन के मुतापिक नहीं है तो समझ लेजिए हम सब मूर के है और युहीं अवाब बहेगी पानी आएगी हम इदर उदर बटकते रहे जाएंगे और इसलिए हमारे जीवन को मज़बूत बनाना है ताकत और बनाना है आंधिया चली तूफ़ा ना ये यह अपने जीवन की समस्या है दुक है संकत है जो हर विक्ति के जीवन में आता है ऐसी स्थिति में सामना करने के लिए हमें वच्चिन की सामर्ति की ज़रूत है जो संद पौल उसने हमें बताया है सुरुआत में मुझे येश्वर की सोसमार्चार से लग जा नहीं क्योंकि यहाँ येश्वर की सामर्ति है और जब हम येश्वर की सामर्ति से बढ़ कर अपना विशुासी जीवन कीर्ष्तियाज जीवन जीते हैं हम जीवन के हर मुश्किलों को सामना कर सकते हैं प्यारे इसे अन्मॉ कजाना हम सबों के पास से है अपने गर में हैं आप इसलिए इसको इसको स्तैमाल करना चाहिए बाइबल खोल ये प्रते देन परिवार के रूप में बेखती गयत रूप में खोल कर येश्वर के सामर्थी को अपने जीवने अपनाईए फिर देखिए आपके जीवन में कितनी आनंद आप देखिए कितनी सुकद रहेगी आपके परिवार में कितनी शांती रहेगी आज इसमें सब लिजान में हम येश्व से यही परापना करें परभी येश्व आपकी वच्चन से मुझे कोई लज़ा नहीं मैं रोज आपके वच्चनों को पढ़ूँगा क्योंकि आपके वच्चन में है सामर्तिया येश्वर ये सामर्तिया जब मेरे जीवन में परिवार में आ जाती है हम परिवार के सब मुझे कर अपने कृस्टिय जीवन को विश्वासी जीवन को उन्नती के और आगे बढ़ा सकेंगे तो आएए प्यारे बहाएं तद्वेनों इसे बात के लिए हम येश्वर से कृपा मांगे वर्दान मांगे आमेन